हेलो गाइज, आपके अपने चैनल Share Market Stalker में आपका स्वागत है। सो गाइज, आप Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा। वहां पर क्लिक करके चैनल को ज्वाइन करके जो भी आपकी क्वेरी है वो डायरेक्टली मुझसे पूछ सकते हैं। सो गाइज, इस वीडियो में बात करेंगे Infibeam एवेन्यूज लिमिटेड। आज की कंडीशन की बात करें तो गाइज जो मैंने बोला था ऑफकोर्स वही ऑलरेडी हो चुका है। सैंतालीस रुपए को क्रॉस किया है एंड गाइज चालीस रुपए के आसपास मैंने आपको बोला था कि चालीस रुपए के आसपास इसमें बाइंग कर सकते हैं, सैंतालीस रुपए के आसपास इसमें एग्जिट कर सकते हैं। तो गाइस करीब करीब अगर पाँच से सात रुपए के आसपास का डिफरेंस प्रॉफिट आपको मिल सकता था शॉर्ट टर्म में। एंड ऑफ कोर्स अभी जो है वो सैंतालीस रुपए के आसपास ऑलरेडी जा चुका है प्राइस। एंड अभी मैं रिकमेंड बिल्कुल नहीं करूंगा गाइस, क्योंकि यहाँ पर काफ़ी सारी चीज़ें होनी है, बट यहाँ पर लिमिटेड ऑफ क्वांटिटी ही यहाँ पर उठाने के लिए बोल सकता हूँ। मैं ये नहीं बोलूँगा कि यहाँ पर आप फोर्टी परसेंट फिफ्टी परसेंट जो आपकी जो आपका टारगेट है उसका फोर्टी परसेंट फिफ्टी परसेंट आप बाय कर लो, क्योंकि ऑलरेडी प्राइस जो टारगेट मैंने शॉर्ट टर्म के लिए बताया था उसको क्रॉस कर चुका है। एंड अगर बात करें इसके एनालिसिस की तो वो भी डिस्कस करेंगे एग्जैक्टली। इसमें डिविडेंड वाला, बोनस वाला एंड रिजल्ट भी आना है, तो काफ़ी ज़्यादा इसमें ऑलरेडी धमाके हो चुके हैं एंड अभी उसको कंफर्म करना बाकी है। तो गाइस पूरा डिस्कशन इस वीडियो को तो करेंगे। सो गाइस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें, तो एक लेटेस्ट अपडेटेड न्यूज मिस कर जाएंगे। तो आज के हाई की बात करें सैंतालीस रुपये चालीस पैसे इसका आज का हाई है। लो की बात करें पैंतालीस रुपये पांच पैसे इसका आज का लो है। अगर बावन वीक हाई की बात करें अट्ठावन रुपये चालीस पैसे इसका बावन वीक हाई है। लो की बात करें छत्तीस रुपये सत्तर पैसे इसका बावन वीक लो है। मैक्सिमम की बात करें तो मैक्सिमम सवा सौ रुपये के आसपास का शेयर हुआ करता था और अभी एट प्रेजेंट जो कि छियालीस सैंतालीस रुपए के आसपास इसका फ्लक्चुएशन मार्केट में मिल रहा है। एंड गाइज ऑफ कोर्स इसमें जो कि इवन डी मर्जर डी मर्जर किसका, डीआरसी सिस्टम प्लस जो कि सुविधा इन्फोसर्व, तो इन दोनों कंपनियों को अलग किया इसने और मार्केट में लिस्ट भी किया है। एंड अगर बात करें इसके एनालिसिस की वो भी देख लेते हैं। तो यहाँ पर आज जो वॉल्यूम ट्रेड हुआ है वो करीब करीब साढ़े नब्बे लाख क्वांटिटी के आसपास जो कि एनएससी पे वॉल्यूम ट्रेड हुआ है। बीएसई की बात करें तो यहाँ पर भी नौ लाख क्वांटिटी के आसपास वॉल्यूम ट्रेड हुआ है। शॉर्ट एनालिसिस की बात करें तो छह स्ट्रेंथ है, चार वीकनेस है, दो अपॉर्चुनिटीज है, एक थ्रेट नजर आ रहा है। फेस वैल्यू की बात करें तो एक रुपये इसकी फेस वैल्यू मार्केट में मौजूद है। एंड मार्केट कैप की बात करें छह हजार एक सौ सतासी करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। बीस दिन के एवरेज वॉल्यूम की बात करें तो आठ लाख बीस हजार क्वांटिटी के आसपास वॉल्यूम ट्रेड हुआ है लास्ट बीस दिन में। एंड अभी बात करें जो कि ऑफकोर्स दो तीन दिन से लगातार लगातार इसमें बाइंग स्टार्ट हो चुकी है, जस्ट because of की जो कि बड़ा धमाका ऑलरेडी जो कि अनाउंस किया जा चुका है। एंड सेंटीमेंट की बात करें तो सेंटीमेंट इसका जो कि 93% बाय का, 7% सेल एंड 0% होल्ड करने का सेंटीमेंट इसमें नजर आ रहा है। तो गाइस मैं यहां पर यही बोलूंगा कि एक लिमिटेड ऑफ क्वांटिटी आप यहां पर उठा सकते हैं, बट थोड़ा सा वेट करें क्योंकि मंडे को हो सकता है चीजें यहां पर पलटें, क्योंकि यहां पर इकतीस जनवरी। ऑफ कोर्स गाइस याद रखना 31 जनवरी को बड़ा धमाका होने वाला है, तो वो भी, वो चीजें भी माइंड में रखनी जरूरी है। एंड अपार्ट फ्रॉम दैट अगर बात करें यहाँ पर जो कि रिजल्ट की, तो क्वार्टरली इसके रिजल्ट की बात करें तो रिजल्ट यहाँ पर एक अच्छा खासा जंप इवन, अ, यहाँ पर शो हुआ है रेवेन्यू में। नेट प्रॉफिट की बात करें तो नो डाउट की कंपनी जो कि प्रॉफिट में है। ईपीएस की बात करें तो ईपीएस की भी इवन सिचुएशन काफी बेटर है। एंड अपार्ट फ्रॉम दैट अगर बात करें शेयर होल्डिंग की, तो गाइस यहीं पर ही जो कि होल्डिंग है उसको डिक्रीज किया जा रहा है, तो यहां पर जो ये होल्डिंग है इसको इंक्रीज करना जरूरी है, यहां पर इंक्रीज करना जरूरी है। प्लस एफआईआई की बात करें तो यहां पर नो डाउट की दिसंबर क्वार्टर में होल्डिंग इंक्रीज हुई है, बट और इंक्रीज करना जरूरी है। डीआईआई की बात करें तो डीआईआई में जो कि नो डाउट की तीन क्वार्टर से पॉइंट जीरो थ्री परसेंट के साथ होल्डिंग बनी हुई है, बट पब्लिक होल्डिंग जो कि काफी बड़ी तादाद में है, साठ पॉइंट नवासी परसेंट के आसपास जो कि पब्लिक होल्डिंग है, ये होल्डिंग कम करना जरूरी है। एंड इसीलिए यहां पर जो प्राइस है वो काफी टाइम तक मेंटेन्ड है, लाइक अगर चालीस रुपए से लेके और पचास पचपन रुपए के आसपास तक काफी टाइम से ये यहीं पर ही फ्लक्चुएट हो रहा है। एंड अदर्स की बात करें तो अदर्स की एंट्री जो कि बिल्कुल स्टेबल है लास्ट तीन चार क्वार्टर से। एंड अगर बात करें इसके अलावा जो कि म्यूचुअल फंड की बात करें तो होल्डिंग पॉइंट जीरो थ्री परसेंट के साथ तीन क्वार्टर से लगातार स्टेबल है। एंड अगर बात करें एफआईआई की, तो एफआईआई की होल्डिंग में इंक्रीमेंट देखने को मिला है point four six percent. So guys of course यहां पर काफी अगर फाइनेंशियल बात करें या फिर होल्डिंग की बात करें, ऑफकोर्स जो कि स्पेशली होल्डिंग है इसमें जो कि, अ, बड़े इन्वेस्टर्स की होल्डिंग बहुत कम है, पब्लिक होल्डिंग काफी बड़ी तादाद में है, करीब करीब साठ परसेंट से भी ज्यादा पब्लिक होल्डिंग है, वो कम होती है, वो अगर साठ परसेंट से उसकी आधी आती है या फिर चालीस परसेंट के आसपास भी रहती है, तो गाइस चांसेस यही है कि शेयर प्राइस ऊपर जाए, क्योंकि यहाँ पर होल्डिंग को जो कि इवन, अ, बड़े इन्वेस्टर्स की जरूरत है अभी फिलहाल जो अगर बात करें, क्योंकि पब्लिक होल्डिंग काफी बड़ी तादाद में है, हम जैसे लोगों की होल्डिंग काफी बड़ी तादाद में है, जो कि एक लिमिटेड ऑफ टाइम के लिए ही इन्वेस्टमेंट करते हैं, उसके बाद डंप करते हैं। बड़े इन्वेस्टर्स लॉन्ग टर्म के लिए सोचते हैं, लंबे टाइम के लिए एक अच्छे, अ, बेनिफिट के लिए सोचते हैं। तो गाइज वहां पर इवन लंबे टाइम के लिए एक बड़े इन्वेस्टर्स का होना जरूरी है। बड़ा इन्वेस्टर्स यहाँ पर इंटरेस्ट इन, जो कि इंटरेस्टेड होगा तो गाइज काफी चांसेस है शेयर प्राइस के ऊपर जाने के। एंड अपार्ट फ्रॉम दैट अगर बात करें यहाँ पर जो कि, अ, टोटल शेयर की बात करें तो टोटल शेयर जो कि एक, एक सौ तैंतीस करोड़ बीस लाख चौवालीस हजार एक सौ बीस क्वांटिटी वॉल्यूम मार्केट में ट्रेड हो रहा है, जिसमें से करीब करीब इकतालीस लाख अड़तीस हजार क्वांटिटी के आसपास वॉल्यूम, अ, सॉरी, एक, इकतालीस करोड़ अड़तीस लाख क्वांटिटी के आसपास वॉल्यूम जो कि प्रमोटर एंड प्रमोटर ग्रुप के पास है।
रिमेनिंग की बात करें साढ़े सवा इक्यानवे करोड़ के आसपास जो कि पब्लिक के पास यहाँ पर, जो कि ऑफकोर्स इसमें D I I, F I I, other सब कुछ इसमें इंक्लूड है। तो गाइज यहाँ पर शेयर ज़्यादा ज़रूरी है, अभी फिलहाल प्रमोटर की होल्डिंग को इंक्रीज करना ज़रूरी है। एंड अपार्ट फ्रॉम that जो कि बड़ी अनाउंसमेंट ऑलरेडी हो चुकी है, अब देखना बाकी ये है कि उस पर ठप्पा कब लगता है, उस पर मोहर कब लगती है। तो गाइज वो क्या अनाउंसमेंट है, तो इकतीस, जो कि 31 जनवरी को यहाँ पर एक मीटिंग है, मीटिंग में काफ़ी सारी चीज़ें अनाउंस होनी है, वो क्या है वो भी देख लेते हैं। तो गाइज ऑफ कोर्स धमाका हो चुका है, तो यहाँ पर एक लेटर आ चुका है, वो लेटर क्या है, इसमें जो कि फाइनेंशियल ये लेटर दिया गया है, कब दिया गया है, 17 जनवरी को ये लेटर दिया गया है। 31 जनवरी को ये मीटिंग शेड्यूल की गई है, उसमें फाइनेंशियल डिक्लेयर होगा कि एग्जैक्टली नाइन्थ ऑफ जो कि अभी, अ, जो, अ, इवन जो, अ, थर्ड क्वार्टर अभी गया है उसका रिजल्ट कैसा रहता है वो डिपेंड करता है थर्टी फर्स्ट ऑफ जैन को। एंड इंट्रीम डिविडेंड जो कि ऑलरेडी यहाँ पर डेट अनाउंस हो चुकी है, डेट क्या है यहाँ पर, डेट जो डिक्लेयर हुई है जो ऑलरेडी यहाँ पर वो, तो गाइज यहाँ पर ये जो डिविडेंड की डेट की बात करें तो ऑफ कोर्स यहाँ पर 8 फरवरी ऑलरेडी डेट अनाउंस हो चुकी है, बट कितना डिविडेंड दिया जाएगा वो अभी तक अनाउंस नहीं हुआ है, वो डिपेंड करता है थर्टी फर्स्ट ऑफ जैन की मीटिंग में। And apart from that bonus share, of course guys यहाँ पर बोनस शेयर भी दिए जा रहे हैं जो एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर होंगे उनको। तो गाइज ये भी अनाउंस होगा थर्टी फर्स्ट ऑफ जैन को कि कितना बोनस शेयर दिया जाएगा। एंड अपार्ट फ्रॉम that जो कि, अ, यहाँ पर जो कि फंड रेजिंग ऑफ कोर्स काफी बड़ा मुद्दा है, फंड भी रेज किया जाएगा। तो गाइज ये भी डिसाइड होगा थर्टी फर्स्ट ऑफ जैन को to consider extraordinary general meeting. So guys ये भी डिसाइड किया जाएगा थर्टी फर्स्ट जैन को। और इसके अलावा जो भी बिजनेस से रिलेटेड जो भी चीजें होंगी वो डिसाइड की जाएंगी थर्टी फर्स्ट ऑफ जैन को। तो गाइज यहाँ पर बड़ा धमाका एक्सपेक्टेड है थर्टी फर्स्ट ऑफ जैन को। It means कि मंडे को यहाँ पर काफी बड़ा धमाका एक्सपेक्टेड है। तो बने रहे मेरे हिसाब से, क्योंकि यहाँ पर शॉर्ट टर्म में तो ऑफकोर्स आप कमा ही रहे हैं, लॉन्ग टर्म में भी एक बेहतरीन प्रॉफिट आपको मिल सकता है Infibeam Avenue में। So guys thanks lot for watching the video. So please take care, please like, comment, share and subscribe. Thank you, take care.